देखिए आपका छठा प्रश्न है कि 540, 805 और 990 का मसा और लसा अभाज्य गुणनखंड विधि से निकालिए। तो सबसे पहले 540 है तो इसका अभाज्य गुणनखंड निकालते हैं कितना होता है। तो देखिए यहाँ पे 540 इसका निकालिए, 540 जो है आपका दो से कटेगा तो ये हो जाएगा दो दूनी के चार और दो सत्ते चौदह और दो जीरो है तो जीरो उतर गया। फिर दो से कटेगा तो दो से इसको काटेगा तो आपको आएगा दो एक दो, दो तिहाई छः और दो पचे दस। फिर इसको जो है तीन से काटिए तो तीन चौके बारह और तीन पचे पंद्रह। फिर ये तीन से कटेगा तो तीन एका तीन और तीन पचे पंद्रह, यानी पंद्रह तिया पैंतालीस। फिर ये पंद्रह तीन से कटेगा पाँच बार में। अब देखिए पाँच जो है एक बार में, जब एक आ जाएगा तो आपका अभाज्य गुणनखंड प्रक्रिया पूरा हो जाता है। तो कितना आया दो गुना दो, इसको लिखिए पाँच सौ चालीस का अभाज्य गुणनखंड दो गुना दो गुना तीन, तीन के गो है एक दो तीन गो है, यानी कि तीन गुना तीन गुना तीन, उसके बाद जो है पाँच है तो गुना में पाँच। अब इसको हम लिख सकते हैं दो जब दो गो है तो इसको हम लिख सकते हैं कि दो का पावर दो, तीन जो है आपका तीन गो है तो इसको लिख सकते हैं गुना तीन के पावर तीन, और पाँच एक गो है तो इसको आप सिर्फ पाँच लिख लीजिए लिख दीजिए। अब 805 है तो इसका भी अभाज्य गुणन गुणनखंड करिए कितना होता है। तो 805 का अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो आपका हो जाएगा, देखिए दो से नहीं लगेगा ये पाँच से लगेगा, तो पाँच का पढ़ेंगे एक मतलब पाँच, इसमें तीन और जीरो तीस हो गया, और पाँच छक तीस, और फिर पाँच एक पाँच। अगर आपको समझ में ऐसे नहीं आ रहा है तो इधर भागा आप देख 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 सकते हैं, 805 में पाँच से भागा दीजिए तो पाँच का पढ़ेंगे एक मरतबा पाँच, आठ में से पाँच गया तीन, ऊपर से उतरा जीरो, पाँच छक तीस, ऊपर से उतरा पाँच और पाँच एक का पाँच। देखिए एक सौ इकसठ आया तो वही एक सौ इकसठ लिखे। अभी पाँच से नहीं कटेगा, सात से काटिए तो सात दूनी के चौदह, इसमें दो बचा, ऊपर से एक उतरा इक्कीस, और सत्या कितना होता है इक्कीस। देखिए एक सौ इकसठ है, सात से भागा देंगे तो सात दूनी का कितना हो जाएगा चौदह हो जाएगा, और सोलह में से चौदह जाएगा तो दो, ऊपर से उतरा एक, सात का पढ़ेंगे तीन मरतबे तो सत्या इक्कीस कितना आया तेईस, तो तेईस लिखे। अब तेईस देखिए तेईस से कटेगा एक बार में, तो जब एक नीचे आ जाएगा तो समझिए आपका अभाज्य गुणनखंड प्रक्रिया पूरा हो गया। तो जब 805 का अभाज्य गुणनखंड किए तो पाँच गुना सात गुना तेईस आया, यानी कि इसको लिख सकते हैं पाँच गुना सात गुना तेईस। यहाँ पर इसको बराबर के सामने लिखिए अच्छा रहेगा, यहाँ लिखिए पाँच गुना सात गुना तेईस। अब कितना है नौ सौ नब्बे है, इसका भी अभाज्य गुणनखंड करिए कितना होता है नौ सौ नब्बे, तो नौ सौ नब्बे है, जीरो है तो दो से कट जाएगा, दो चौके आठ, दो नौ अठारह, दो पचे दस। फिर इसको काटिएगा तो दो से नहीं कटेगा, तीन से कटेगा, तीन एक तीन, तीन छः अठारह और तीन पचे पंद्रह। फिर देखिए ये है एक सौ पैंसठ, तीन से कट जाएगा, तीन से काटिएगा तीन पचे पंद्रह और तीन पचे पंद्रह।
पचपन है तो पाँच से काटिए, तो पाँच से काटेंगे पाँच एक पाँच और पाँच एक पाँच। अब ग्यारह है तो ग्यारह से काटिए तो एक बार में देखिए जब एक आ गया तो आपका अभाज्य गुणनखंड है, प्रक्रिया पूरा हो गया। तो कितना आया, दो गुना तीन गुना तीन गुना पाँच गुना ग्यारह। इसको लिखिए दो गुना तीन गुना तीन गुना पाँच गुना ग्यारह, तो ग्यारह एक नहीं लिखा जाता है गुना में, तो इसको हम लिख सकते हैं दो एक है तो दो लिख दिए गुना तीन आपका दो को दिया हुआ तो इसको हम लिख सकते हैं तीन के पावर दो। अब पाँच है तो लिख सकते हैं गुना में पाँच और गुना में कितना है ग्यारह, तो ग्यारह लिख सकते हैं। जब तीनों का अभाज्य गुणनखंड निकाल लिए तो अब मसा निकाल दीजिए। देखिए इसको मटाते हैं, लिखना है तो इसको लिख लीजिए, मटा रहे हैं। देखिए मसा बराबर मसा, देखिए इसमें दो के पावर दो है, इसमें दो है नहीं है, तो दो इसमें है इसमें नहीं है, तो गुणनखंड में जब इसमें नहीं है दो तब नहीं लेंगे। तीन देखिए तीन इसमें भी है, तीन इसमें नहीं है, तो तीन को भी नहीं लेंगे। पाँच इसमें है, पाँच इसमें भी है और पाँच इसमें भी है, तो पाँच जो है तीनों में है, जो तीनों में रहता है उसको कॉमन में ले लिया जाता है। तो पाँच इसमें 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 मिला तो पाँच हो गया। अब तेईस इसमें है, इसमें नहीं है, ग्यारह इसमें है, इसमें नहीं है, तो मसा कितना आया आपका, सिर्फ पाँच आया जो तीनों में मिला। अब देखिए लसा, देखिए लसा कितना होगा, तो इसे दो के पावर कितना है, दो है, इसमें नहीं है, इसमें दो के पावर एक है, तो बड़ा कौन सा मिला, दो के पावर हमको दो मिला, एक दो के पावर एक मिला, एक दो के पावर दो मिला, तो जो सबसे बड़ा घात होता है उसको हम गुना अथी लसा में ले लिया जाता है। तो दो के पावर दो जो है तो इसको लसा में हम ले लिए गुणनफल में। अब देखिए तीन के पावर तीन है, इसमें तीन नहीं है और इसमें तीन के पावर दो है, तो तीन के पावर दो इसमें है और इसमें तीन के पावर तीन है, तो बड़ा वाला जो रहता है उसी को लेते हैं। तो यहाँ पर गुना कर दिए तीन के पावर तीन। अब देखिए पाँच इसमें भी है, पाँच इसमें भी है, पाँच इसमें भी है, तो पाँच है तो ठीक है, पाँच को भी ले लिए। अब देखिए पाँच हो गया, अब सात है, सात इसमें है, ये दोनों में नहीं है, तो सात को भी गुना कर लेंगे। अब तेईस को देखिए, तेईस इसमें है और तेईस इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, तो तेईस को भी गुना कर देंगे। देखिए अब इसमें देखिए दो हो गया, तीन हो गया, पाँच भी हो गया है, अब रह गया ग्यारह, तो ग्यारह इसमें है और ये दोनों में नहीं है, तो ग्यारह को भी गुना कर देंगे। अब सबको गुना करिए, जितना आएगा वही लसा होगा। दो दो बार में है, यानी कि लिख सकते हैं दो गुना दो, तीन दो तीन बार में है, यानी कि इसको तीन गुना तीन गुना तीन लिख सकते हैं, ये गुना पाँच लिख सकते हैं, गुना सात लिख सकते हैं, गुना तेईस है, और गुना में ग्यारह है। देखिए दो का पढ़ेंगे दो मरतबे तो दो दूनी का चार हो गया, और चार का पढ़ेंगे तीन मरतबे तो चार तिया बारह होता है, और बारह का पढ़ेंगे तीन मरतबे तो बारह तिया कितना हो गया छत्तीस, और छत्तीस में कितना से गुना करना है तीन से, तो यहाँ पर देखिए छत्तीस में तीन से गुना करिए तो छः तिया अठारह, तीन तिया नौ, एगो पैंचा कितना हो गया दस, एक सौ आठ हो गया। अब एक सौ आठ हो गया, उसमें कितना से गुना करना है पाँच से, तो पाँच से इसमें गुना करिए तो आठ पचे पच्चीस अठी चालीस, तो चालीस और पाँच एक पाँच, पाँच सौ चालीस आया। पाँच सौ चालीस में कितना से गुना करना है सात से, तो पाँच सौ चालीस में सात से गुना करिए तो सात में जीरो हो गया, सात चौके अट्ठाईस हो गया, हाथ में रहा दो, और सात पचे पैंतीस और दो सैंतीस, यानी कि सैंतीस सौ अस्सी आया। अब उसमें गुना करना है कितना से तेईस से, तो इसको तेईस से गुना करिए तो तीन में जीरो से गुना करेंगे जीरो, तीन ही अठी चौबीस, तीन ही अठी चौबीस, हाथ में रहा दो, तीन सत्ते इक्कीस और दो तेईस, हाथ में रहा दो, तीन तिहाई नौ और नौ और दो ग्यारह, दो का पढ़ेंगे जीरो मरतबे तो जीरो, दो अठी सोलह, हाथ में रहा एक, दो सत्ते चौदह और एक पंद्रह, हाथ में रहा एक, दो तिया छः और एक सात, जीरो, चार में जीरो जोड़ेंगे तो चार हो जाएगा, तीन और छः नौ हो जाएगा, एक और पाँच छः हो जाएगा, एक और सात आठ हो जाएगा। अब इसको गुना करना है कितना से ग्यारह से, तो इसको फिर ग्यारह से गुना करिए, एक में गुना करेंगे तो जीरो हो जाएगा, एक से गुना करेंगे तो चार, एक में नौ से गुना करेंगे नौ, एक में छः से गुना करेंगे छः, एक में आठ से गुना करेंगे आठ, एक में जीरो से गुना करेंगे जीरो, एक में चार से गुना करेंगे चार, एक में नौ से गुना करेंगे नौ, एक में छः से गुना करेंगे छः और एक में आठ से गुना करेंगे आठ, तो हो जाएगा जीरो चार नौ चार तेरह, नौ छः नौ पंद्रह और एक इसका पैंचा सोलह, आठ छः चौदह और एक इसका पैंचा पंद्रह और आठ और एक नौ, यानी कि नौ सौ छप्पन तीन सौ चालीस। देखिए जब इसको जोड़े पूरा को तो हमको आया नौ सौ छप्पन तीन सौ चालीस, यही जो है लसा हो गया। इसको यहाँ पे लिखिए नौ सौ छप्पन तीन सौ चालीस जो है आपका आया, यानी कि इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, नौ लाख छप्पन हजार तीन सौ चालीस ये आपका लसा आया। ये छठा प्रश्न था। सातवां प्रश्न आपका है आठ नौ पच्चीस दिया हुआ है, इसका जो है आपका लसा मसा निकालना है। तो सबसे पहले आप क्या करिए, आठ का अभाज्य गुणनखंड निकाल लीजिए। तो आठ का अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे तो दो से हो जाएगा चार, दो से भागा देंगे तो चार बार में, और ये दो से कट जाएगा दो बार में चार, और ये दो से जो है एक बार में, यानी कि आठ का गुणनखंड किए तो हुआ दो गुना दो गुना दो, और इसको हम लिख सकते हैं दो के पावर तीन। अब कितना है, नौ है, तो नौ का अभाज्य गुणनखंड करिए कितना आता है, तो नौ का जब हम अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो होगा तीन से करेंगे तो तीन तिहाई नौ, और फिर तीन से काटेंगे तो एक, यानी कि नौ का जब किए तो तीन गुना तीन आया, यानी कि तीन का स्क्वायर आया। अब है मेरा कितना, पच्चीस, तो पच्चीस का अभाज्य गुणनखंड करेंगे, पच्चीस है तो पच्चीस जो है पाँच से कटेगा पाँच बार में, और पाँच जो है पाँच से कटेगा एक बार में, पाँच से कटेगा एक बार में, यानी पच्चीस का अभाज्य गुणनखंड आया पाँच गुना पाँच, यानी कि पाँच का स्क्वायर। तो आठ नौ पच्चीस का मसा बताइए। देखिए दो इसमें है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, तीन इसमें है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, पाँच इसमें है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है। तो इसमें कॉमन क्या है जो तीनों में हो, तो तीनों में कुछ नहीं है तो एक कॉमन सब में रहता है, एक जो है सब में रहता है। तो मसा कितना हो गया इसका, एक हो गया। अब देखिए लसा देखिए, दो के पावर तीन है इसमें, इसमें दो के पावर तीन दो है नहीं है, तो जो है उसको लिख लीजिए, इसमें दो के पावर तीन को लिख लिए। तीन के पावर दो है इसमें और ये दोनों में नहीं है तो जो है उसको आप लिख लीजिए, तीन के पावर दो है तो इसको लिख लिए। पाँच के पावर दो है इसमें और ये दोनों गुणनखंड में नहीं है तो इसको आप इसमें लिख लीजिए, मतलब जो नहीं भी है उसको भी आपको लिखना है लसा में। तो क्या हो जाएगा, दो के पावर तीन है यानी कि दो गुना दो गुना दो, तीन का स्क्वायर इसका मतलब तीन गुना तीन, और पाँच का स्क्वायर इसका मतलब पाँच गुना पाँच। देखिए दो दूनी के चार, चार दूनी के आठ, आठ तिया चौबीस और चौबीस तिया बहत्तर, और बहत्तर में यहाँ तक आया आपका बहत्तर, और पाँच पचे कितना होता है पच्चीस, तो बहत्तर में पच्चीस से क्या कर दीजिए, गुना कर दीजिए। तो बहत्तर है और इसको पच्चीस से गुना करिए तो पाँच दूनी के दस, हाथ में एक, पाँच सत्ते पैंतीस और एक छत्तीस, दो दूनी के चार और दो सत्ते चौदह। देखिए जीरो है तो जीरो आपका हो गया, छः चार दस हो गया, हाथ में रहा एक, तीन और चार सात और एक पंचा कितना हो गया आठ और एक अठारह सौ, यानी कि लसा कितना आया आपका अठारह सौ लसा आया, और मसा कितना निकाले थे एक, यही आपका आंसर है।